नवसकार दोस्तों मैं विवेकरंद सिंग आप लोगों का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर आशा करता हूँ कि आप लोग सही होंगे तो आज मैं आप लोगों के साथ ले के आया हूँ भारती इतिहास एवं संस्कृति का one-liner question जो की previous exam में पूछे जा चुके हैं और यकिनन आगे की जो exam है उसमें भी पूछे जाएंगे तो भारती इतिहास एवं संस्कृति से related one-liner question तो श्टार्ट करते हैं पहला कुशन है वैदिक काल में पणी नाम से जाने गए समुदाय का मुख्य वेवसाय क्या था पणी नाम से जो समुदाय थे उनका मुख्य वेवसाय था प्यापार करना रिग वेद में पुत्री के लिए प्रियुक्त सब्द दुहिता का साब्दी कर्थ क्या है दुहिता का जो साब्दी कर्थ है वो गाय का दोहन करने वाली है संगम युग में तमीलों का सरवाधिक लोगप्रिय देवता कौन था संगम युग में तमीलों का सरवाधिक लोक्प्रिय देवता मुरूगन थे मुहम्मेद बिन तॉगलक ने किस धातू में सांकेतिक सिक्कों का प्रचलन किया था तो मुहम्मद बिन तुगलग ने कांस से धातु में सांक्यतिक सिक्कों का प्रचलन किया था। गुजरात को जीत कर किस ने उसे दिल्ली सल्तनत में सामिल किया था। अमेर खुसरो को किस गायन सैली का जम्नदाता माना जाता है। कबीर की मृत्यू के पहष्चात उसकी समाधी कहां बनाई गई। अकबर नमा के प्रख्यात लेखक अबूल फजल की हत्या किस ने की थी ? अकबर नमा के जो लेखक हैं अबूल फजल उनकी हत्या की थी वीर सिंग देव बंदेला ने। बागी सहजादा खुसरों को आश्रे देने के लिए जहांगीर ने किस सिख गुरू को मिर्थिव दंड दिया था तो बागी सहजादे खुसरों को आश्रे देने के लिए जहांगीर ने गुरू अरजन देव को मिर्थिव दंड दिया था पांडियों का उल्लेक सरप्रथम किस विदेशी यत्री ने किया था, तो पांडियों का उल्लेक सरप्रथम मारको पोलू ने किया था, ब्यास नदी का प्राचिन नाम किया था, तो ब्यास नदी का सरप्राचिन नाम विपासा था, छठी सताब्दी इसापूर में वत्स महा ज दिनपत की राजधानी कौसाम भी थी पाटली पुत्र नामक नगर के स्थापना किस ने की थी तब पाटली पुत्र नामक नगर के स्थापना उदयान ने की थी मगत का प्रथम राजवन्स कौन था मगत का प्रथम राजवन्स हरियंक वन्स था बुद्ध तथा ग्रिहत्या को बौध मतावलंबी क्या कहते हैं तो बुद्ध द्वारा ग्रिहत्या को बौध मतावलंबी महा भृष कर्मन कहते हैं सल्तनत काल में अस्व साला के प्रधान को क्या कहा जाता था तो सल्तनत काल में अस्व साला के प्रधान को अमीरे आखूर कहा जाता था खालसा पंद के स्थापना तथा धर्माचार पाहूल को किस सिख गुरू ने चलाया था तो खालसा पंत के स्थापना की थी गुरू गोविन सिंग ने विशिष्ट द्वेत के प्रवर्तक कौन थे तो विशिष्ट द्वेत के प्रवर्तक थे रामानुजाचारिय खानवा का युद्ध कब हुआ था तो खानवा का युद्ध 1527 इस्वी में हुआ था चोल वंस का संस्थापक कौन था चोल वंस का संस्थापक विजयाले था आगरे के किले में मोती महजित किस मुगल सासक ने बनवाई थी पुष्यमितर सुंग ने असोमेग यह किये थे यह जनकारी किस ग्रंद से प्राप्थ होता है तो पुश्यमित्य सुंग ने असो में गये कि किये हैं यह जनकारी महाभासिस से प्राप्थ होता है एत्रे ब्राह्मन किस वेद का है एत्रे ब्राह्मन रिग वेद का है हिस्टोरी का नामा ग्रंद के लेखा कौन है हिस्टोरी का नामक ग्रंद के लेखक हैरोडोटस है उत्तर राम चरीतर लेखक कौन है उत्तर राम चरीतर के लेखक है भव भूती महमूत के साथ भारत आयकिस बिद्वान ने भारतिय समाज पर किताब उलहिंद नामक पुस्तक लिखी किताब उलहिंद नामक पुस्तक लिखी अलबरूनी ने खर्मेर राजा ने किस भरती राजा से मित्रता के थी सल्तनत काल में हक ए सर्व क्या था नायव ए मामलिकात नामक पद का स्रिजन सल्तनत काल में किस ने किया था मुहमत सा में लोक निर्मान विभाग पबलिक वर्क डिपार्टमेंट को क्या कहा जाता था मुगल काल में पबलिक वर्क डिपार्टमेंट को सुहरत ए आम कहा जाता था बंगाल के किस नवाब ने अपनी राधानी मुरसिदाबाद से परिवर्थित करके मुंगेर की थी किस अभिलेग से पूष्टी होई कि पुस्मित्र सूंग ने असुमेग या कि किया था भूनेस्वर ते था पूरी के मंदिर किस सयली क्या है भूनेश्वर्त था पूरी के मंदिर नागर सैली में है संगम यूगिन ग्रंत तो लग पीयम किस विशे से संबंदित है तो ये संबंदित है ब्याकरण और काब्य से सोन गिरी का इतिहासिक दिगंबर जैन तिर्थ अस्तल किस राजी में है तो सौनगिरी का इतियासिक दिगंबर जन तिर्थास्तल मद्धि पर्देश में है महराष्ट में गणपती पर्व का स्रीगनेश राष्टी चितना लाने के लिए किसने किया था तो महराष्ट में गणपती पर्व का स्रीगनेश किया था बाल गंगाधर तिलक ने सर्वकर किस पर लगाया जाता था सर्वकर सिंचाई पर लगाया जाता था आज जीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे मक्खली गोशाल अंग्रेजों के शाषनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिधान का प्रतिपादन किस ने किया था तो दादा भाई ने रोजी ने परवर्टी एंड अन ब्रेटिस रूल इन इंडिया नामोक अपने पुस्तक में अंग्रेजों के शाषनकाल के दोनान आर्थिक दोहन के सिधान का प्रतिपादन किया था रोलेट एक्ट भारत में कब लागुक किया गया था बिक्रम समवंत कब से प्रारंभ हुआ है बिक्रम समवंत अंठावन इशापूर्व से प्रारंभ हुआ है बणावली एक प्राचेन अस्थल है जहां 1973-74 इस्वी की खुदाई में सिंधु सब्यता का उसेस मिले यह अस्थल भारत के किस राज में है तो बनावली जो कि सिंदू सभ्यता का आउसेस है वो हरियाना राज में है सिंदू सभ्यता में खोपड़ी की सली चिकिस्टा का सुनिश्चित साक्ष कहां से प्राप्त होता है तो सिंदु सभ्यता में खोपडी की जो सलिचिकिस्सा का जो साक्ष मिला हुआ काली बंगा में मिला है रिगवेद में ऐसी कन्याओं के उधारन भी मिले हैं जो दिर्ग काल तक अथवा आजीवन आविवाहित रहती थी ऐसी कन्याओं को क्या कहते थे तो दिर्ग वेद के अनुसार ऐसे कन्याओं जो की दिर्ग काल या आजीवन आविवाहित रहती थी ऐसे कन्याओं को अमाजू कहा जाता था महात्मा बुद्ध के समय कौसल देश में कौन राज जी करता था किस सासक ने बैशाली का पृत्याओं करके पाटली पूत्र को मगद राज की राज जी करता था असोक के किस सिला लेख में कलिंग यूद्ध का वर्नर है असोक के तेरहवें सिला लेख में कलिंग यूद्ध का वर्नन है पुसमित्र सुंग ने किस सासक की हत्याय करके पाटले पुत्र की गद्धी पधिकार किया था तो पुसमित सुंग ने जो अंतिम मौरी शासक था ब्रेदरत उसकी हत्याय करके पाटले पुत्र की गद्धी पधिकार किया था चालिस गुलामों के दल का विनास किस सुल्तान ने किया था दिल्ली का अंतिम सासक कौन था दिल्ली का अंतिं सासक इब्राहिम लोधी था कलाईव ने साइनिक सिधारों के लिए देश को तीन भागों बाटा सेना का एक भाग मौंगेट, दूसरा भाग माकिपूर में नियुक्त किया गया और तीसरा भाग कहा नियुक्त किया गया था तो तीसरा भाग नियुत किया गया था इलहाबाद में प्रसिद बीबी का मकबरा किसने किसके यादगारे में बनवाया तो प्रसिद बीबी का मकबरा औरंग जेब ने अपने बीबी बेगम बगिया दुर्रानी के यादगार में औरंगाबाद में बनवाया परसिद चित्रबाज के चित्रकार कौन थे? परसिद चित्रबाज के चित्रकार उस्ताद मन्सूर थे परसिद ग्रंथ सिध्धानत सिरोमनी और लिलावति के लेखा कौन है? तो परसिद ग्रंथ सिध्धानत सिरोमनी और लिलावति के लेखा के भासकराचारे शिसु पालवद किसकी कृती है तो सिसु पालवद मांग की कृती है स्यादवाद का अर्थ है सायद है भी और नहीं भी अकबर का सिक्षक कौन था अकबर का सिक्षक मीर अब्दुललतीफ था प्रसिद कोहिनूर हीरा साजहां को किशने भेट किया था तो प्रसिद कोहिनूर हीरा साजहा को मीर जुमला ने भेट किया था साजहा ने महा कवी राय की पद्वी किसको दी थी? साजहा ने महा कवी राय की पद्वी दी थी पंडित जगरनात को अकबर के समय बनी पहली महत्पुन इमारत कौन सी थी? अकबर के समय बनी पहली महत्पूर निमारती हुमायू का मकबरा कौन सा मुगल सासक साही दर्वेश एवं जिन्दा पीर के नाम से जाना जाता है तो औरंग जेव को जिन्दा पीर के नाम से जाना जाता है अंतिम मौरे समराठ कौन था तो ब्रिहत रद था हर्स की प्राजय किस के हाथो हुई हर्स की प्राजय पुलकेशिन दिते के हाथो हुई ललीता दित्य किस राज जी का सासक था ललीता दित्य गस्मीर राज जी का सासक था हुमायो नामा किस की क्रिती है हुमायो नामा गुलबदन बेगम की क्रिती है पाल वंस के किस सासक ने प्रसिद विक्रम सिला विश्विद्य अले के स्थापना की थी गुप्त वंस के कौन सासक देवराज और देवगुप्त के नाम से भी जाना जाता है गुप्त कर quan वन्स का जो चंद्रगुप्त देती है वो उसे देवराज और द्रौत के नामसे भी जाना जाता है लुदी वन्स किससक ने भुमी के लिए एक प्रमानिक पैमाना गजे-सिकंद्री का पर्चलन करुआय था तो लोदी वंस के सिकंदर सा लोदी ने भूमी नापने के लिए एक पेमाना गजे सिकंदरी का परचलन करवाया था सल्तनत काल में सद्का क्या था सल्तनत काल में सद्का एक परकार का धार्मिक कर था समराट अकबर ने जैन धर्म के जैनाचारिय हरी विजे सूरी को क्या उपाधी परदान की थी उस्ताद मनसूर तथा अबुल हसन किस मुगल सासक के स्रेष्ट कलाकारी से थे उस्ताद मनसूर तथा अबुल हसन जहांगीर के स्रेष्ट कलाकारी में से थे होलकर ने अंग्रेजों से मंदसूर के संधी कब की थी होलकर ने अंग्रेजों से जनवरी 1818 में मंदसूर के संधी की थी पेरिप्लस ओब धी अरिटियन सी में अरिका मेड़ू बंदर गाह को किस नाम से संभूधित क्या गिया है अलाउदिन दौरा नर्मित अलाई दरवाजा किस मंदिर का पřुवेश दौ़ार है अकबर के अलपाईयू होने के कारण 556 से 1560 तक मुगल समराज की सासन के जिम्मेदारी किसके हाथों में थी तिया बैरम खां के हाथों में थी अंतिम मुगल सासा कौन था बहादूर सा जफर था बहुत धर्म ग्रहन करने वाली पहली महिला कौन थी तो गौतमी थी स्रीमद भागवत गीता किस धर्म का प्रधान ग्रंथ है किस साथ वहां नरेश ने गाथा सब्थशी नामक महतपुन कृति के रश्ना की है तो हाल ने की है। किस राष्ठकुट शासक ने ऐलोरा के परवतों को काड़कर प्रसिद्ध कैलास मंदिर के निमान करवाया तो करिश्णा प्रत्रम थे। चोल सासक किस धर्म के अनुयाई थे, सैव धर्म के अनुयाई थे, किसी यूद्धु को जितने के प्रचात सेर साने दिली में अफगान सत्ता के स्थापना की। आलम्दी टिला जो निस वान्भावन में पता लगा था उत्तर प्रदिश के मेरडचिले में इस्तित है एहोल अभिलेक की सासक से सम्मंधी थै तोलव कपियम किस यूग की महान करती है इलहा बाद स्तम्लेक का रश्णाकार कौन था इलहाबाद इस्तम लेकर रचनकार हरिशेन था किस मुगल शाश को साहे बेखबर के नामसे जाना जाता है तब भादूर साथ प्रत्रम को साहे बेखबर के नामसे जाना जाता है अंतिन मुगल बात्सा बहादूर सा देती की मिरतिव कहां हुई तो अंतिन मुगल बात्सा बहादूर सा देती या बहादूर सा जफर की मिरतिव रंगून में हुई फोर्ड विलियम कहा इस्तीत है, तो फोर्ड विलियम कलकत्ता में इस्तीत है, रन्जीत सिंग और ब्रिटिस इस्टिटिअ कंपनी के बीच अथारिस नो में कौन से संदी हस्ताक शूरित हूई थी? तरंजीत सिंग और ब्रिटिस किष्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 में अमरित सर की संधीप पर हस्ताक्षरित हुई थी सिंध विजय का स्रे किस ब्रिटिस अधिकारी को है तो सिंध विजय का स्रे चाल्स नेपियर को है वैदिक राजाओं दोर अपनी परजासे वसूल कीये जाने वाले कर या उपहार का क्या नाम था संगम युग का ग्रंत मनी मेकले बौद धरम का इस रश्टा को पर्ति-पादित करता है भगवान बुद्ध के जीवन के किस घटनाओ को महाभिनिस कर्मन कहा गया है तो भगवान बूद्ध के जीवन के जो ग्रिहतात तृत्या की जो घटना है उसे महा भिनिस कर्मन कहा गिया है किस शुरोत के अनुसार असोक ने अपने ब्रिधावस्ता में राज सिंगहासन अपने पौत्र समप्रती के पक्ष में परित्या किया तो असोक ने ब्रिधावस्ता में राज सिंगहासन जो है दिव्यावादान जो उसका पोता था उसके लिए उसके लिए परित्या किया दिब्यावादान के नसार असोक ने अपने बृद्धावस्ता में राज सिंगासन का अपने पोत्र संप्रति के पक्षें पर इत्या किया चालिसा चालिस अमीरों का समू का जड़ मूल से किसने विनास किया तो चालिसा जो कि चालिस अमीरों का समोह था उससे जड़ मूल से मिनासकिया बलबन ने हैदराबाद नगर का संस्थापक कौन था हैदराबाद नगर का संस्थापक मुहम्मद अली कुतुप साह था चांद बेभी का विवा किस राज के सुल्टान के साथ हुआ था चांद बीवी का विवा बिहापूर का अली आदिल साह के साथ हुआ था तो हमारा यह सार संग्र है और यह मैं स्रीज इसका लेके आने वाला हूँ तो हमारा आज का इतना ही वीडियो समाफ्त होता है क्योंकि ज्यादा लंबा वीडियो नहीं करना है चोटा चोटा वीडियो में आप लोगों के सामने लाता रहूँगा तो आसा करता हूँ कि आप लोगों का हमारे अप्रियास अच्छा लग रहा होगा यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए